हेलो फ्रेंड्स, मैं रश्मि स्वागत करती हूँ मेरे YouTube channel Vastu Sapne Aur Bhavishya में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे sapne mein jadu को विभिन्न अवस्थाओं में देखने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे Channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। सपने में अपने आप को जादू करते हुए देखना, भविष्य में किसी विशेष क्षेत्र में योग्यता हासिल करने, आपके द्वारा नई चीजों के खोजने, आपके अंदर विशेष प्रतिभा के होने, जीवन में किसी सकारात्मक बदलाव के होने, तरक्की, सफलता और आपके अंदर भरपूर आत्मविश्वास के होने का संकेत देता है। साथ ही यह सपना आपके ऊपर अधिक जिम्मेदारियों का भी सूचक होता है। सपने में यदि आप जादू करने में असफल हो जाते हैं तो यह सपना परेशानी, किसी कार्य को सही समय पर नहीं करने, आर्थिक रूप से जीवन में कठिनाई के आने और किसी समस्या का हल नहीं मिल पाने का प्रतीक होता है। sapne me kala jadu karna या किसी बुराई के लिए जादू करना या किसी को करते हुए देखना, भविष्य में दुर्भाग्य, परिवार में किसी तरह की परेशानी के आने, मुसीबत, खतरा, किसी गलती के करने या गलत लोगों पर विश्वास करने, किसी दुखद घटना के होने, धन की हानि, चिंता और जीवन की राह में रुकावट आने का संकेत देता है। sapne में भगवान या फरिश्ते को जादू करते हुए देखना, आने वाले समय में किसी बदलाव के होने, जीवन में खुशियों के आने, परेशानियों के समाप्त होने, कुछ नया प्राप्त होने और जीवन में सब कुछ ठीक होने की ओर इशारा करता है। sapne में किसी और को जादू करते हुए देखना, किसी के द्वारा आपको नुकसान पहुंचाने, किसी चीज को लेकर आपके अंदर के डर, भ्रम और आशा को बताता है। यह सपना देखने पर आपको अपने आसपास के लोगों पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। इसी क्रम में यदि सपने में कोई व्यक्ति आप पर कोई जादू करता है तो यह सपना भविष्य में किसी गलती के करने, मान सम्मान की हानि या किसी कारणवश शर्मिंदा होने का संकेत देता है। sapne में कोई जादुई चीज देखना, जीवन के बारे में आपका नजरिया बदलने, कुछ अलग होने, दूसरों के बारे में आपकी सोच के बदलने, किसी चीज को लेकर भ्रम उत्पन्न होने और नए अवसरों के प्राप्त होने का सूचक होता है। sapne mein jadugar dekhna, भविष्य में हानि, किसी के द्वारा आपका फायदा उठाने, परेशानी में पड़ने, कुछ गलत होने, मान सम्मान की हानि और आपके आसपास किसी गलत चीज के होने का प्रतीक होता है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो please like, share and subscribe जरूर कीजिए।